नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। दोस्तों, यहां पर आपके लिए एक ही वीडियो में हम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में संपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, राष्ट्रपति से संबंधित, उपराष्ट्रपति से संबंधित पूरे क्वेश्चन एक साथ एक ही वीडियो में करीब डेढ़ सौ से ज़्यादा, दो सौ करीब क्वेश्चन होने वाले हैं आपके, करीब करीब दो सौ क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। इन, इस पूरे वीडियो को अच्छे से देखिएगा और अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एक ही जगह पर आपको ये सारे क्वेश्चन मिल रहे हैं। चलिए करते बिना देर के हुए स्टार्ट वीडियो को। वीडियो रहेगा स्पीड में, कम समय में आपके पूरे क्वेश्चन करा देंगे। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किससे करना सर्वाधिक उचित है? तो भारत के राष्ट्रपति की तुलना ब्रिटेन के सम्राट से करना उचित है। ऑप्शन नंबर सी, जैसे ब्रिटेन को, ब्रिटेन के सम्राट को सुख सुविधाएं मिलती हैं, हमारे राष्ट्रपति को मिलती हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। भारत के, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा। संघ की कार्यपालिका शक्ति किसके अंतर्गत निहित होती है? तो संघ की सभी कार्यपालिका शक्ति जो रहती हैं, राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये निहित होती हैं राष्ट्रपति के पास। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा। भारत का राष्ट्रपति, इनमें से क्या कथन सत्य है? तो भारत का राष्ट्रपति राज्य का प्रधान होता है। ऑप्शन नंबर ए राज्य का प्रधान होता है भारत का राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? सबसे प्रथम नागरिक, पहला नागरिक होता है राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, देश का पहला नागरिक राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो संघ की कार्यपालिका शक्तियां जो रहती हैं ये राष्ट्रपति में निहित होती हैं। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति राइट आंसर है। भारतीय संविधान के अनुसार दे, देश की तीनों सेनाओं का अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर कौन होता है? तो तीनों सेनाओं का अध्यक्ष होता है राष्ट्रपति। थल सेना, जल सेना और वायु सेना, तीनों का अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति, इनमें से क्या वाक्य है सही राष्ट्रपति के लिए? तो भारत का राष्ट्रपति राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी, भारत का राष्ट्रपति राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष कहलाता है। भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है। भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता इनमें से क्या नहीं है? मतलब क्या नहीं भी होगा तो भी चल जाएगी। तो वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो, ऐसा जरूरी नहीं है। संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो यह जरूरी नहीं है। बाकी वह भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष से अधिक आयु होना चाहिए और लोकसभा के सदस्य के लिए निर्धारित सभी योग्यताएं होनी चाहिए। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? तो किसी व्यक्ति की आयु 35 वर्ष होनी चाहिए या उससे अधिक, तो आप राष्ट्रपति बन सकते हो। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए कोई भी आयु सीमा नहीं निर्धारित है। ऑप्शन नंबर डी, आप कितने भी बुजुर्ग हो आप जो है राष्ट्रपति बन सकते हैं, अधिकतम आयु सीमा कोई भी निर्धारित नहीं है।
एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो राष्ट्रपति पद के लिए हमारे देश में कोई सीमा नहीं है, आप जितनी चाहें बार उतनी बार राष्ट्रपति बन सकते हो। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए कौन से राष्ट्रपति दो बार, कौन से व्यक्ति दो बार भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं? कौन से व्यक्ति दो बार भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं चुनाव के द्वारा? चुनाव, राष्ट्रपति चुनाव होता है उसको जीतकर कौन से व्यक्ति दो बार भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं? राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है वो होता है आपका अप्रत्यक्ष रूप से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो निर्वाचन हेतु जो पद्धति अपनाई जाती है उसको समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपनाई जाती है। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो चुनाव संबंधी कोई भी विवाद हो उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होना चाहिए? तो राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावक और अनुमोदक कम से कम संख्या होनी चाहिए पचास पचास। ऑप्शन नंबर सी पचास पचास कम से कम संख्या होनी चाहिए, राइट आंसर हो जाएगा। भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाएगी? तो भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए कोई लाभ के पद पर ग्रहण किए हो, इसके द्वारा अयोग्यता मानी जा सकती है। ऑप्शन नंबर डी कोई लाभ का पद ग्रहण किया हो, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो भारत के राष्ट्रपति का जो चुनाव है ये आपका एकल हस्तांतरणीय मत पद्धति के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित कौन करता है? तो राष्ट्रपति पद का चुनाव निर्वाचन आयोग के द्वारा संचालित किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी निर्वाचन आयोग राइट आंसर है। भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली राष्ट्रपति के चुनाव में अपनाई जाती है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी राष्ट्रपति प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? तो राष्ट्रपति संबंधी चुनाव के जो मामले होते हैं ये उच्चतम न्यायालय के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास भेजे जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद का निर्णय उच्चतम न्यायालय कर, द्वारा करने का प्रावधान दिया गया है? तो अनुच्छेद किसमें दिया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद इकहत्तर में यह दिया गया है कि कोई भी विवाद हो राष्ट्रपति चुनाव उपराष्ट्रपति चुनाव से संबंधित तो उच्चतम न्यायालय के पास भेजा जाएगा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार करने हेतु कितना समय मिलता है? तो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार करने हेतु दो सप्ताह का समय मिलता है। ऑप्शन नंबर बी दो सप्ताह राइट आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो भारत के जो राष्ट्रपति चुने जाते हैं ये आपके पांच वर्षों के लिए चुने जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी।
पाँच वर्षों के लिए भारत के राष्ट्रपति चुने जाते हैं। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष तक की अवधि तक अपने पद पर बना रह सकता है? तो अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद छप्पन में दिया गया है कि राष्ट्रपति पाँच साल तक के लिए निर्वाचित होता है, अपने पद पर बना सकता है। अनुच्छेद छप्पन ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में कौन कौन होते हैं? तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। संसद के दोनों सदनों के सदस्य और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ये सभी होते हैं राष्ट्रपति चुनाव में। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से संसद के द्वारा हटाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी, संसद केवल राष्ट्रपति को अपने पद से हटा सकती है। भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? तो राष्ट्रपति को पद से हटाने की जो प्रक्रिया है वो है आपकी संसद द्वारा महाभियोग लगाकर। ऑप्शन नंबर डी, संसद द्वारा महाभियोग लगाकर। संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? तो अभियोग कार्यवाही जो है वो संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। महाभियोग की कार्रवाई किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। राष्ट्रपति पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है <clears throat> संविधान के अतिक्रमण करने पर लगाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी, संविधान के अतिक्रमण पर लगाया जा सकता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया अमेरिका के संविधान से ली गई है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका का संविधान राइट आंसर है। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्यागपत्र देना होता है? तो भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग लगने पर अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। कार्यकाल पूर्ण होने पर पहले भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? तो कार्यकाल पूर्ण होने पर से पहले, कार्यकाल पूर्ण होने पर नहीं, कार्य, कार्यकाल पूर्ण होने के पहले, तो उसके पहले संसद द्वारा महाभियोग लगाकर हटाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप एक संकल्प के रूप में संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है। यह कम से कम कितने दिन की लिखित सूचना के बाद प्रस्तुत किया जाना चाहिए? मतलब राष्ट्रपति को लिखित में सूचना देना पड़ेगा तो चौदह दिन की सूचना दी जाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, चौदह दिन की सूचना के बाद जो है महाभियोग लगाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी। संसद में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? तो महाभियोग प्रस्ताव यदि पास करना है तो कम से कम आपको यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा संसद के कुल सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई बहुमत, दो तिहाई सदस्य। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, दो तिहाई सदस्य प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
भारत के राष्ट्रपति को कार्यावधि की समाप्ति के पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। तो कार्यावधि की समाप्ति के पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है महाभियोग द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। किसी व्यक्ति के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव को अवैध घोषित किए जाने की स्थिति में उसके द्वारा अपना चुनाव अवैध घोषित किए जाने के पूर्व के कृत्यों को क्या संवैधानिकता होगी? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए आपका कि जो पूर्व में कृत्य किए गए हैं यह कृत्य विधि मान्य रहेंगे। जो पूर्व में यदि उसने कुछ किया होगा तो वो विधि मान्य रहेंगे, लेकिन राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए आप उस पर कोई भी चार्जेस नहीं लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? तो राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, भारत के मुख्य न्यायाधीश राइट आंसर है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? तो ये जिक्र जो दिया गया है ये दिया गया है अनुच्छेद साठ में। अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति का मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण दिया गया है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेगा? तो यदि मुख्य न्यायाधीश ना हो तो राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेगा। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों, उस समय की स्थिति में उनके कार्यभार को कौन ग्रहण करेगा? तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर होंगे तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश उस कार्यभार को चलाएंगे। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहें तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके देंगे? राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहें तो भारत के उपराष्ट्रपति को संबोधित करके वो अपना त्यागपत्र देंगे। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देगा? अब राष्ट्रपति ने उपराष्ट्रपति को बता दिया कि मैं अपने पद से त्यागपत्र दे रहा हूं, तो उपराष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष को इसकी सूचना देगा। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। एक ही समय में यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तो राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन कौन करता है? अभी आपको बताया था भारत के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन नंबर यहां पर भी भारत के मुख्य न्यायाधीश राइट आंसर हो जाएगा। यदि मृत्यु, त्यागपत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद खाली हो जाए, रिक्त हो जाए, उस समय पद का कार्यभार कौन संभालेगा? तो यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो भारत के उपराष्ट्रपति पद ग्रहण करेंगे, उनका कार्यभार संभालेंगे। ऑप्शन नंबर बी। जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्याग पत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकता तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है? तो उपराष्ट्रपति जो है कब तक कार्य कर सकता है? तो छह माह तक कार्य कर सकता है, केवल केवल छह माह तक, नहीं तो उसके बाद चुनाव कराना अनिवार्य रहेंगे। ऑप्शन नंबर डी छह माह प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति पूर्व में केंद्रीय गृह मंत्री भी रहे हैं? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से ज्ञानी जैल सिंह पूर्व राष्ट्रपति, ये पहले केंद्रीय गृह मंत्री भी रहे हैं। Option number B Giani Zail Singh ji right answer है।
भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं थे? एक भी बार उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं। यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी ये रहे हैं, जाकिर हुसैन और वी वी गिरी जी, ऊपर के तीनों नाम उपराष्ट्रपति के पद पर रहे हैं, लेकिन डॉक्टर जो है आपके option number D Giani Zail Singh ji direct राष्ट्रपति बने, ये उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं। भारत के चौथे राष्ट्रपति थे, तो भारत के चौथे नंबर के राष्ट्रपति यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये थे आपके option number A V V Giri ji, ये चौथे नंबर के राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति कौन रहे? तो सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी रहे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर A doctor Rajendra Prasad ji right answer है। भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? सबसे पहले गैर कांग्रेसी उम्मीदवार जो राष्ट्रपति चुने गए थे, राइट आंसर हो जाएगा आपका V V Giri ji. Option number A V V Giri ji प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा अभी तक एकमात्र उदाहरण है नीलम संजीव रेड्डी जी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी नीलम संजीव रेड्डी जी एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति जो सर्वसम्मति से चुने गए थे। ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन कभी भारत का राष्ट्रपति नहीं रहा है? यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपके सी राजगोपालाचारी जी कभी भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे हैं, बाकी ऊपर के तीनों लोग राष्ट्रपति रह चुके हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के सबसे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी doctor Rajendra Prasad ji right answer है। निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति पद पर रहे हैं? लगातार दो बार राष्ट्रपति पद पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी रहे हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी doctor Rajendra Prasad ji right answer हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करने निर्धारित करने के लिए जिक्र जो किया गया है कौन से अनुच्छेद में किया है? तो अनुच्छेद संतावन में किया गया है। ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद संतावन राइट आंसर हो जाएगा। जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के जो राष्ट्रपति थे वो थे आपके N Sanjiva Reddy ji. Option number B प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा करने से पूर्व हो गई थी? इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से डॉक्टर जाकिर हुसैन जी की मृत्यु कार्यकाल के पहले ही पूर्व ही हो गई थी, पूरा कार्यकाल नहीं कर पाए थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च समादेश निम्नलिखित में से किसमें निहित होता है? तो भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च जो समादेश है यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राष्ट्रपति के पास निहित होता है। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं कर सकता या नहीं करता? तो भारत का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता, बाकी प्रधानमंत्री, राज्यपाल और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करता है। उपराष्ट्रपति की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत सरकार, भारत का राष्ट्रपति करता है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से भारत के महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक और एक राज्य का राज्यपाल, इन सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के जो मंत्री होते हैं उनकी नियुक्ति करता है प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति, option number C right answer है। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं होती है? नहीं होती है बोला गया है। तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति नहीं करता है। बाकी भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति सेना प्रमुख इन दोनों की करता है। लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं की जाती। भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो राष्ट्रपति की मर्जी तक राज्यपाल अपने पद पर रह सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता? यहां पर आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से राष्ट्रपति किसको नियुक्त नहीं करता? तो वित्त आयोग को करता है, राजकीय भाषा आयोग को भी, संघ लोक सेवा आयोग को भी। योजना आयोग को राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करते। ऑप्शन नंबर यहां पर भी योजना आयोग या नीति आयोग राइट आंसर हो जाएगा। वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है? तो वित्त बिल के लिए भारत के राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी भारत के राष्ट्रपति की प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया गया है? फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? तो आपको बता दें ये क्वेश्चन अब बदल चुका है, 2020 तक लागू था। 2020, 2019 में 126वां संविधान संशोधन हो गया, जिसमें से एंग्लो इंडियन को जो नामित करते थे राष्ट्रपति उसको हटा दिया गया है। लेकिन क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि 1950 से लेकर 2019 तक राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता था? तो उन्नीस सौ, दो, उन्नीस सौ पचास से लेकर सन आपका 2020 तक टोटल जो है आपके 14 सदस्य, 12 प्लस 2, दो लोकसभा और 12 राज्यसभा, टोटल आपके 14 सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा नामित किया जाता था। ऑप्शन नंबर ए। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह, तो भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। ऑप्शन नंबर बी, न्यायालय के न्यायाधीश को नहीं हटा सकता, क्षमादान दे सकता है, आपातकाल की घोषणा कर सकता है, अध्यादेश भी जारी कर सकता है। किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? तो किसी भी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से राष्ट्रपति परामर्श ले सकता है। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश से राष्ट्रपति परामर्श ले सकता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने के लिए शक्ति प्रदान करता है? तो यहां पर जो अनुच्छेद है, अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस, वन फोर थ्री के तहत राष्ट्रपति न्यायालय से, उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले सकता है। संसद का अधिवेशन बुलाने का काम किसका है? तो संसद का अधिवेशन बुलाने का काम राष्ट्रपति का होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राष्ट्रपति राइट आंसर है। राष्ट्रपति को कौन सहाय एवं मंत्रणा देता है? तो राष्ट्रपति को सलाह होना चाहिए, सहाय यानी सलाह, सलाह एवं मंत्रणा राष्ट्रपति को वो देता है आपके संघीय मंत्रिपरिषद। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, संघीय मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को सलाह और मंत्रणा दे सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति के आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा आर्थिक संकट की जो घोषणा की गई थी वो अभी तक कभी भी नहीं हुई। वित्तीय आपातकाल हमारे देश में कभी भी नहीं लगा, याद रखिएगा, वित्तीय आपातकाल कभी भी नहीं लगा है। विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधिमंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो विदेश में जो भी प्रतिनिधिमंडल जाते हैं तो उनका नामांकन करना राष्ट्रपति का काम है। ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति उनका नामांकन करता है। भारत के निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के पद पर भी कार्य किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा मुख्य न्यायाधीश जो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कार्य कर चुके हैं वो थे आपके M Hidayatullah ji. Option number D, न्यायमूर्ति M Hidayatullah ji right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? अच्छा एक चीज बताइए, एम हिदायतुल्ला ने जो है राष्ट्रपति के पद पर कार्य किया था, इन्होंने कौन से राष्ट्रपति के पद पर कार्य किया था? मतलब कौन से राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए थे जिससे इनको कार्य करना पड़ा? कमेंट करके बता सकता है कोई? कमेंट जरूर करिएगा, मैं वेट करूंगा, देखते हैं किस किस को पता है इसका आंसर। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? क्या राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से आपका किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठकों को आहूत करना, यह राष्ट्रपति का कार्य नहीं है। बाकी लोकसभा का सत्र बुलाना, विघटन करना, सत्रावसान करना, लेकिन किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठकें आहूत करना, ऑप्शन नंबर डी ये कार्य नहीं है <clears throat> राष्ट्रपति का। विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा जो भी पत्र रहते हैं ये सभी राष्ट्रपति के द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा वो करता है निलंबनकारी वीटो का प्रयोग। ऑप्शन नंबर यहां पर भी निलंबनकारी वीटो राइट आंसर है। राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है ये संघ एवं समवर्ती सूची के ऊपर अध्यादेश जारी कर सकता है। ऑप्शन नंबर डी, संघ एवं समवर्ती सूची पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? तो राष्ट्रपति के द्वारा आपका राज्य सूची पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर सी, राज्य सूची पर राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से जब दोनों सत्र में हो, मतलब रा, जब राज्यसभा ही राज्यसभा भी सत्र में हो, लोकसभा भी सत्र में हो, तब राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, राज्यसभा और लोकसभा दोनों सत्र में हो तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि उसे, जब कोई भी विधेयक संसद जाके विधेयक को पारित कर दिया, अब राष्ट्रपति के पास अधिकार है कि वो उसको पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है कि भैया एक बार और विचार करो, इसको कानून बनाया जाए कि नहीं। जब तक राष्ट्रपति के साइन नहीं हो जाते वो कानून नहीं बन पाएगा, विधेयक भले ही दोनों सदनों में पारित क्यों ना हो जाए, याद रखना, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के प्रारंभ में कब संबोधित करते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति संबोधित करते हैं, और वो कब करते हैं? एक तो हर साल में एक बार प्रतिवर्ष, और लोकसभा के लिए प्रत्येक आम चुनाव के जस्ट बाद। मतलब ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों प्रतिवर्ष भी संबोधित करते हैं और लोकसभा के लिए जो प्रत्येक आम चुनाव होता है उसके जस्ट बाद। संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है अनुच्छेद 124 के अंतर्गत। किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? तो क्षमादान कर सकता है केवल राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए केवल राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा। अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत की आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है? तो भारत की आकस्मिक निधि से धन निकालना ये जो कर सकता है केवल राष्ट्रपति कर सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राष्ट्रपति प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का अधिकार ये राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है। बाकी न्यायाधीशों की नियुक्ति भी करता है, प्रधानमंत्री अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है और संसद के अधिवेशन आहूत करना और उसका सत्रावसान करना ये भी राष्ट्रपति करता है। उच्चतम न्यायालय उच्च और उच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के अधिकारों को हस्तगत नहीं कर सकता वो। किन किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन आहूत कर सकते हैं? तो संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति कब कर सकता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, पीछे लिखा हुआ है <clears throat> जितने भी यहां पर ऑप्शन दिए गए हैं इन सभी के मद्देनजर राष्ट्रपति चाहे तो संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है। एक संसद द्वारा पारित विधेयक को दूसरे संसद द्वारा रद्द कर देना तब भी कर सकता है। एक संसद द्वारा विधेयक में प्रस्तावित संशोधन दूसरे संसद संसद द्वारा अस्वीकार स्वीकार न करना और <clears throat> एक संसद द्वारा विधेयक के प्रति विधेयक की प्राप्ति के छह माह तक कोई भी कार्रवाई नहीं करना। यदि ऐसा कुछ होता है तो राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन को आहूत कर सकता है। उपरोक्त सभी परिस्थिति option number D right answer है।
किसी किसी संतुति के आधार पर भारत का राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका, वो किसी भी संतुति की जरूरत नहीं पड़ती उसको, वो जब चाहे तब भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है, किसी भी संतुति की जरूरत नहीं उसको। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? तो राष्ट्रपति संघीय मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद चौहत्तर राइट आंसर है। युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध की विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर सकता है? तो अंतिम रूप से राष्ट्रपति युद्ध की घोषणा कर सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राष्ट्रपति प्रश्न के लिए राइट आंसर है। लोकसभा निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जाती है? तो लोकसभा राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री के परामर्श के पर राष्ट्रपति के द्वारा भंग की जा सकती है। ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किस परिस्थितियों में आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा आपातकाल की जो घोषणा की जाती है प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर आपातकाल की घोषणा कर सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो भारत का राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, यह दिया गया है अनुच्छेद 123 में। ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 123 राइट आंसर है। राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? तो राष्ट्रपति यदि संसद के अधिवेशन ना रहने की स्थिति में, ऑप्शन नंबर यहां पर सी इस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है। Option number C right answer है। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो राइट आंसर हो जाएगा संसद के सत्र के छह माह तक, शुरू होने के छह माह तक, छह सप्ताह तक, माफ कीजिएगा, छह सप्ताह तक रखा जाना आवश्यक है। राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग निम्न में से किस प्रकार के दंड के मामले में कर सकता है? तो राष्ट्रपति क्षमादान का जो प्रयोग कर सकता है ये मृत्युदंड में भी कर सकता है, सैनिक अदालत द्वारा दिए गए दंड के लिए भी कर सकता है, ऐसे मामले में दिए गए दंड पर जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। उपरोक्त सभी में राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति है। Option number D right answer है। भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति है? <clears throat> तो भारत के जो राष्ट्रपति हैं इनके पास आपकी पूर्ण निषेध, निलंबन निषेध, पॉकेट निषेध, ये सभी वीटो शक्तियां हैं। पूर्ण निषेध, निलंबित निषेध और पॉकेट निषेध सभी शक्तियां हैं। भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था कौन सा था? तो भारत के राष्ट्रपति ने <clears throat> भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम, इसमें वीटो शक्ति का प्रयोग किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है? तो राष्ट्रपति को <clears throat> अधिकार था एंग्लो इंडियन, अब लेकिन ये बदल चुका है संविधान संशोधन 100 नंबर छब्बीसवां, ठीक है, याद रखिएगा एक सौ छब्बीसवें के अंतर्गत ये वाला आपका बदल चुका है।
राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार ग्रहण करेगा? तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कार्यभार ग्रहण करेंगे। Option number A right answer हो जाएगा। लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा को पुनर्विचार के लिए लौटाया, लौटा देता है और लोकसभा उसे पूर्ववत पास करके राष्ट्रपति के पास दोबारा भेज देती है, तो राष्ट्रपति विधेयक को क्या कर सकता है? तो फिर राष्ट्रपति को अनुमति देना ही पड़ेगी, उसको दोबारा नहीं भेज सकता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? तो जो अध्यादेश जारी करता है राष्ट्रपति, ये इसका विधायी अधिकार है। ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है अध्यादेश जारी करना। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, तो केवल ए, सिर्फ और सिर्फ ए प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। केवल वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। योजना आयोग का उपाध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री, इसकी इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन का तो भाग है, महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है। ये आपका राज्यों की विधानसभाएं, राज्यों की विधानसभाएं निर्वाचन में भाग लेती हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेती हैं, लेकिन जब राष्ट्रपति पर महाभियोग लगता है उसमें भाग नहीं लेती राज्यों की विधानसभाएं। राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए पढ़ा लिखा होना आवश्यक नहीं है। ऑप्शन नंबर बी, वह पढ़ा लिखा हो ऐसा कोई भी शर्त नहीं दी गई है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्य मंत्री मतदान के लिए पात्र नहीं होता यदि, तो राष्ट्र राज्य का मुख्यमंत्री यदि है तो वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकता यदि वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। कई लोग राज्य विधानमंडल के द्वारा चुने जाते हैं और उसके बाद मुख्यमंत्री बन जाते हैं, तो वो भाग नहीं ले सकते। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है? भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ होता है कि भारत में वंशानुगत कोई शासन नहीं होता। <clears throat> ऑप्शन नंबर सी, वंशानुगत शासन भारत में नहीं चलता। भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है तो भारत का जो राष्ट्रपति है ये निर्वाचित सदनों एवं विधानसभा सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी, निर्वाचित सांसदों और विधानसभा सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए <clears throat> चुनाव मंडल के सदस्य कौन होते हैं? तो भारत का राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है इसमें चुनाव मंडल के सदस्य आपके होते हैं लोकसभा से चुने गए सदस्य, राज्यसभा से चुने गए सदस्य, राज्य विधानसभा से चुने गए सदस्य। एक दो तीन, राज्य विधान परिषद के सदस्य नहीं होते। लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा, एक दो तीन। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर सर्वोच्च न्यायालय की सलाह ली जाती है। ऑप्शन नंबर सी सर्वोच्च न्यायालय राइट आंसर है। राष्ट्रपति को भत्ते के अलावा प्रति माह कितना वेतन मिलता है? तो राष्ट्रपति को हर माह पांच लाख रुपए का वेतन मिलता है। पांच लाख रुपए का वेतन राष्ट्रपति को हर साल मिलता, हर माह मिलता है, हर महीने मिलता है।
नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपए जमा करना पड़ता है? तो जमानत के तौर पर नामांकन जब चुनाव के लिए भरते हैं उसके समय जो आपके राष्ट्रपति हैं उनको पंद्रह हजार रुपये जमा करना पड़ता है जमानत की तरफ तौर पे। आपने सुना होगा जमानत जब्त हो गई है ना, यही जमानत होती है जो देनी पड़ती है। राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में आजीवन कितना रुपया मिलता है? तो राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में प्रति माह पूछा गया है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। डेढ़ लाख रुपए प्रति माह मिलता है राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में, डेढ़ लाख रुपए प्रति माह। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? तो भारत का जो राष्ट्रपति है संसद का एक अभिन्न अंग है। ऑप्शन नंबर ए संसद का अभिन्न अंग है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? तो एक विधेयक संसद में प्रस्तुत किया गया, अब वो अधिनियम कैसे बनेगा? तो वो अधिनियम बनेगा जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता है। तो ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति की सहमति के बाद अधिनियम बन जाता है। जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो, भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होता है? तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन एक कुछ समय के लिए गुट निरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? तो गुट निरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे ज्ञानी जैल सिंह जी। ऑप्शन नंबर यहां पर भी ज्ञानी जैल सिंह जी राइट आंसर है। दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति थे doctor Rajendra Prasad ji. Option number यहां पर भी doctor Rajendra Prasad ji right answer है। लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? तो लाभ के पद का जो निर्णय होता है संघीय संसद करती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी संघीय संसद प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? तो किसी भी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र ये भारत का राष्ट्रपति इसको घोषित कर सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी भारत का राष्ट्रपति राइट आंसर है। भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है <clears throat> तो भारत के राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो होता है संसद के दोनों सदनों <coughs> के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा? तो सर्वधर्म समभाव ये वाक्य डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी के थे। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष होता है राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। तो भारत के पहले राष्ट्रपति के तौर पर संविधान सभा ने <clears throat> डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र करने का निर्णय लेता है तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके देगा? यदि उपराष्ट्रपति त्यागपत्र देगा तो राष्ट्रपति को संबोधित करके देगा, और राष्ट्रपति त्यागपत्र देगा तो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देगा। वाइस वर्सा चलता है यहाँ पर, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र देता है, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को।
भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के सबसे पहले राष्ट्रपति थे आपके doctor Rajendra Prasad ji. Option number यहाँ पर भी doctor Rajendra Prasad ji right answer है। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने की न्यूनतम आयु क्या है? तो भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने की न्यूनतम आयु है आपकी 35 वर्ष। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी 35 वर्ष राइट आंसर है। भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो पहले था, अभी मैं बता चुका हूं, यदि क्वेश्चन ऐसा आया कि आपको 2019 तक भारत के राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते थे, यदि क्वेश्चन ऐसा है तो टिक कर देना 12, लेकिन अब ये चेंज हो चुका है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा संविधान संशोधन नंबर 126 2019 के द्वारा। संविधान के अनुसार निम्नांकित में से क्या शब्दशः भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है तो संसद के सदनों को संदेश भेजना, ये नहीं है भारत के राष्ट्रपति की शक्ति। बाकी तीनों जो दी गई हैं भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां हैं, पढ़ लीजिए आप वीडियो को पॉज करके। राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन कर सकते हैं तो राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन कर सकते हैं प्रधानमंत्री की सलाह पर। ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री की सलाह पर राइट आंसर है। युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने की कानूनी रूप से कौन सक्षम है? तो युद्ध की घोषणा और शांति <clears throat> कानूनी कानूनी रूप से कौन इसका फैसला ले सकता है? तो राइट आंसर है राष्ट्रपति ले सकता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है। एक ही व्यक्ति को कितनी बार भारत का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है? तो एक ही व्यक्ति को कई बार भारत का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है, कोई भी इसकी सीमा नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से किसने भारतीय गणतंत्र के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली थी? तो भारतीय गणतंत्र के बारहवें राष्ट्रपति थे प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। और कमेंट करके बताइए ये कौन से नंबर की महिला राष्ट्रपति थी? पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, कौन से नंबर की महिला राष्ट्रपति थी? कमेंट करके बताइए। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता? तो भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता पूछा गया है। विधान परिषद भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से किस क्रम में सेवा की उनके सही क्रम बताइए कि कौन कौन कब कब राष्ट्रपति रहा है स्टार्टिंग से। तो यहाँ पर आपको मैं सही क्रम बता देता हूँ। सबसे पहले आपकी जो ऑप्शन दिए N S Reddy ji, Giani Zail Singh ji, R Venkataraman ji और doctor Shankardayal Sharma ji. Option number यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, ये क्रम था। एक सौ अड़तालीस क्वेश्चन हो गए हैं, ये हो गया एक सौ उनचासवां क्वेश्चन। भारत के उपराष्ट्रपति की स्थिति की तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति से की जा सकती है? तो भारत के उपराष्ट्रपति की जो स्थिति होती है उसकी तुलना की जा सकती है आपके संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के उपराष्ट्रपति से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए। और ये है डेढ़ सौवां क्वेश्चन, भारत में उपराष्ट्रपति का पद क्या है? तो भारत में जो उपराष्ट्रपति का पद है संविधान में प्रारंभ से ही है ये, ऑप्शन नंबर ए। आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा। इसके बाद हमारे पास उपराष्ट्रपति के बहुत सारे क्वेश्चन हैं आगे भी। यदि आपको इसका अगला पार्ट चाहिए, डेढ़ सौ क्वेश्चन मैंने करा दिए, डेढ़ सौ क्वेश्चन राष्ट्रपति संबंधित, अब आएगा उपराष्ट्रपति संबंधित क्वेश्चन। तो उपराष्ट्रपति से संबंधित क्वेश्चन चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पूरा वीडियो किसने देखा अपना नाम जरूर लिखना, अपने एक दो दोस्तों को शेयर करो।
प्लीज वीडियो को लाइक करो। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में इसके। यदि आपको अगला वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, पार्ट टू लिख दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपने पूरा वीडियो देखा, क्वेश्चन को समझा। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है कमेंट करके हमसे पूछिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।